हेलो welcome, मैं हूं Arun Kumar Yadav और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 8 की प्रश्नावली 2.2 के क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर 16 तक के सॉल्यूशन। और इससे पिछली वीडियोस के लिंक आपको मिल जाएंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से आप उनको देख सकते हो। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 से। पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं कि क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है, हमसे क्या पूछा गया है। उसके बाद देखेंगे कि इसका सॉल्यूशन जो होगा वो कैसे होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखो, पहले क्वेश्चन को समझो। क्वेश्चन में क्या बोला गया है? क्वेश्चन में बोला गया है राहुल और हारून की वर्तमान आयु में अनुपात पाँच अनुपात सात है। चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग छप्पन वर्ष हो जाएगा, उनकी वर्तमान आयु क्या है? ठीक है, मतलब कि फिलहाल वर्तमान में अगर राहुल और हारून की आयु का अनुपात निकाला जाता है तो वो पाँच अनुपात सात आता है, लेकिन चार साल बाद अगर उनकी आयु जोड़ी जाएंगी यानी योग निकाला जाएगा तो आएगा छप्पन साल। तो हमें बताना है कि उनकी वर्तमान आयु कितनी है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये समझो कि यहाँ पे अनुपात का क्या मतलब है। ठीक है, यहाँ पर देखो पहले क्या लिखा है, राहुल। ठीक है ना, यहाँ पे पहले राहुल है और पहला नंबर कौन है, पाँच, मतलब राहुल के लिए पाँच लिखा हुआ है। दूसरा नाम है हारून और दूसरा यहाँ पे अनुपात के बाद वाला क्या है, सात। तो मतलब राहुल के लिए पाँच लिखा है, हारून के लिए सात लिखा है। अब यहाँ पे अनुपात का ये मतलब है कि जो राहुल है उसकी एज अगर किसी चीज़ का पाँच गुना होगी, उसकी एज अगर किसी चीज़ का पाँच गुना होगी तो हारून की एज उसी चीज़ का सात गुना हो जाएगी। कहने का क्या मतलब है वो मैं समझाता हूँ, देखो। ठीक है, अगर अभी तक आपको समझ में नहीं आया मैंने क्या बोला तो अब समझ में आ जाएगा। ठीक है, हम यहाँ पे लिखेंगे माना, हम यहाँ पे लिखेंगे माना राहुल, माना राहुल की, माना राहुल की वर्तमान आयु। ठीक है ना, माना राहुल की वर्तमान आयु बराबर। ठीक है, मैंने क्या बोला, अगर राहुल की एज किसी चीज़ का पाँच गुना है, मान लो वो चीज़ है एक्स, तो पाँच गुना क्या हो जाएगा, पाँच एक्स। ठीक है, हम क्या मान लेंगे, माना राहुल की वर्तमान आयु पाँच एक्स। ठीक है, ये पाँच था, हम लिखेंगे पाँच एक्स है। तो जो हारून है, ठीक है, जो हारून है उसकी वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, ये x का पाँच गुना है तो वो क्या हो जाएगा, x का सात गुना, यानी कि सात एक्स। ये मतलब है अनुपात का। ठीक है, फिर से बोल रहा हूँ, पाँच अनुपात सात लिखने का मतलब है कि अगर राहुल की एज x का पाँच गुना है तो हारून की एज इसी x का सात गुना होनी चाहिए। ठीक है, अब हमसे क्या बोला गया है कहानी में, ठीक है, कहानी में ये बोला गया है कि चार साल बाद क्या होगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार साल बाद या चार वर्ष बाद, ठीक है ना, जो भी आप लिखना चाहो। तो चार साल के बाद, चार साल के बाद जो राहुल की उम्र हो जाएगी वो कितनी होगी? चार साल बाद, चार साल बाद राहुल राहुल की आयु, राहुल की आयु, ठीक है। चार साल के बाद राहुल की आयु कितनी होगी? देखो अभी ये कितने साल का है, पाँच एक्स साल का है, तो चार साल बाद कितने का हो जाएगा, पाँच एक्स से चार ज़्यादा, ठीक है। जैसे अभी अगर आप मान लो तेरह साल के हो तो चार साल बाद कितने हो गए होगे, चार और जोड़ दो, यानी तेरह जमा चार यानी सत्रह साल के हो जाओगे, ठीक है। मतलब जितने साल बाद की उम्र निकालनी है उतना जोड़ दो जो अभी है उसमें। तो ये अभी का मतलब वर्तमान में, तो वर्तमान में आयु कितनी है इसकी, पाँच एक्स। कितने साल बाद निकाल रहे हैं, चार साल बाद, तो चार साल बाद जितना अभी है यानी पाँच एक्स, उससे चार ज़्यादा हो जाएगा, यानी पाँच एक्स जमा चार वर्ष, ठीक है ना। यहाँ पे भी आप लिख लेना वर्ष, इतने वर्ष है ये, ठीक है। अब आ जाओ आगे, राहुल का तो हो गया, अब हम बोलेंगे हारून, ठीक है। हारून की आयु, हारून की आयु कितनी होगी, हारून अभी कितने साल का है, सात एक्स वर्ष का है, तो चार साल बाद सात एक्स से चार ज़्यादा वर्ष हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो प्रश्न के हिसाब से क्या बोला गया, हम यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार, ठीक है, प्रश्ना प्रश्नानुसार यानी कि प्रश्न के अनुसार, ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पर, यहाँ पे हमें बोला गया है चार साल बाद जब हम उनकी आयु का योग निकालेंगे तो छप्पन आना चाहिए। कितना आना चाहिए, छप्पन। तो मतलब चार साल बाद वाली उम्र क्या क्या है, एक की तो ये रही, कितनी है, पाँच एक्स जमा चार, दूसरे की कितनी है, ये रही, इन दोनों का योग निकालना है मतलब जोड़ दोगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये पहले की एज, ये दूसरे की एज, दोनों का योग निकालना था, जोड़ दिया। जोड़ने पे कितना हो जाता है, हमसे बोला गया छप्पन हो जाता है, तो हम छप्पन के बराबर रख देंगे। तो यहाँ से पाँच एक्स और सात एक्स, कितने एक्स हो गए, बारह एक्स, ठीक। और यहाँ पर चार और यहाँ पे चार, कितना हो गया, ये हो गया आठ, और बराबर में कितना आ रहा है, बराबर में आ रहा है छप्पन। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ बारह एक्स बराबर छप्पन में आठ कहाँ जाएगा, माइनस में जाएगा। छप्पन में से आठ माइनस में गया, कितना बच गया, अड़तालीस। तो बारह एक्स की वैल्यू अड़तालीस, तो एक्स बचाओगे तो ये बारह कहाँ जाएगा, डिवाइड में, ठीक है। सॉल्व करने का तरीका बताया था, दो चीज़ें चिपका के लिखिए, मतलब बारह और एक्स में गुणा हो रहा है, गुणा वाली चीज़ भाग में जाती है, तो बारह जाएगा यहाँ पर, बारह एकम बारह, बारह चौक अड़तालीस। तो यहाँ से क्या बोल सकते हैं हम कि जो x है, जो x है इसकी वैल्यू कितनी आ गई, इसकी वैल्यू आ गई चार, ठीक है।
अब हमसे जो पूछा गया था हम आसानी से बता सकते हैं। हमसे क्या पूछा गया था, उनकी वर्तमान आयु क्या है, मतलब कि राहुल की वर्तमान आयु क्या है और हारून की वर्तमान आयु क्या है। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चार। तो हम क्या बोलेंगे कि जो राहुल की है, ठीक है, वो कितनी है, पाँच एक्स, एक्स की वैल्यू चार है तो पाँच इंटू चार बीस हो जाएगा। ठीक है, देखो मैं करके दिखा देता हूँ। अभी यहाँ जगह कम है तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको थोड़ा छोटा कर ले रहा हूँ। ठीक है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, जगह हो जाएगी। चलो यहाँ पर ये मैंने रख दिया। ठीक है, आप इतना याद रखना कि जो x है इसकी वैल्यू कितनी आई है, चार आई है। ठीक है, तो यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हो कि जो राहुल है, ठीक है, आप पूरा लिखना राहुल की वर्तमान आयु, मैं सिर्फ राहुल लिख के छोड़ रहा हूँ। ठीक है, आप पूरा लिख लेना। ठीक है, राहुल की वर्तमान आयु कितनी मानी हमने, पाँच एक्स, तो ये कितना हो जाएगा, पाँच इंटू में एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू मैंने भी क्या बोला, चार आई है। ठीक है, आप यहाँ से देख सकते हो एक्स की वैल्यू कितनी आई, चार, तो पाँच चौक कितना, बीस वर्ष। इसी तरह से हारून की वर्तमान आयु, ठीक है, आप पूरा लिखना हारून की वर्तमान आयु। ठीक है, मैं डैश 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 लगा छोड़ दिया मैंने, कितनी है देखो हारून की वर्तमान आयु, सात एक्स, यानी कि सात इंटू में एक्स, तो यहाँ से सात एक्स की वैल्यू कितनी आई है, चार, सात चौक कितना होता है, अट्ठाईस, यानी कि इसकी वर्तमान आयु अट्ठाईस वर्ष है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर नाइन। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। पहले इस क्वेश्चन को समझो। ठीक है, क्या बोला गया यहाँ पर, इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि हमारे पास किसी कक्षा में बालक और बालिकाओं की संख्याओं का अनुपात सात अनुपात पाँच है। ठीक है, बालक और बालिकाओं की संख्याओं का अनुपात कितना है, सात अनुपात पाँच। यदि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से आठ अधिक है तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। ठीक है, जो बालकों की संख्या है यानी लड़कों की संख्या है वो बालिकाओं यानी लड़कियों की संख्या से आठ ज़्यादा है, आठ अधिक है। हमें बताना है कि टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं, कितने विद्यार्थी हैं टोटल कक्षा में। ठीक है, तो इसको हम कैसे करेंगे, अब यहाँ पे आ जाओ। ठीक है, तो यहाँ पर देखो पहले बालक लिखा है फिर बालिकाएं लिखा है, पहले सात लिखा है फिर पाँच लिखा है, मतलब जो पहले बालक है उसके लिए पहला वाला नंबर सात और जो दूसरे नंबर पे बालिकाएं लिखा है तो दूसरे नंबर पे क्या है, पाँच। ठीक है, तो हम बोलेंगे माना, हम बोलेंगे माना, माना बालकों की संख्या, ठीक है, बालकों की संख्या, ठीक है, माना बालकों की संख्या कितनी है, यहाँ पे सात है, मतलब ये किसी का सात गुना होगा, मान लेते हैं एक्स का सात गुना है ये। ठीक है, अनुपात में होने का क्या मतलब है, अगर वो एक्स का सात गुना है तो वो एक्स का पाँच गुना होगा। ठीक है, तो बालकों की संख्या ये हो गई, और माना बालिकाओं, ठीक है, माना बालिकाओं की संख्या की संख्या। बालिकाओं की संख्या क्या हो जाएगी? सात अनुपात पाँच है तो मतलब ये पाँच एक्स, ठीक है ना, ये सात एक्स और ये पाँच एक्स, इतना हो गया। अब देखो प्रश्न के हिसाब से क्या बोला गया है, प्रश्नानुसार, ठीक है, प्रश्नानुसार, ठीक है, प्रश्न के अनुसार चलेंगे हम। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या बोला गया है कि भाई बालकों की संख्या बालिकाओं से आठ अधिक है। बालकों की संख्या कितनी है? बालकों की संख्या है सात एक्स, कितनी है? सात एक्स। और ये कितनी अधिक है? बालिकाओं की जो भी संख्या है उससे ये आठ अधिक है, ठीक है। ध्यान से देखो, सात एक्स का मतलब क्या हुआ? बालकों की संख्या। पाँच एक्स का मतलब क्या हुआ? बालिकाओं की संख्या। प्लस में एट करने का मतलब है जब इससे आठ ज़्यादा किया जाता है तब इसके ये बराबर होता है, मतलब कि ये अकेला इसके आठ से ज़्यादा है, इससे आठ ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ से पाँच एक्स इधर लाएंगे तो यहाँ से कितना हो जाएगा? सात एक्स माइनस पाँच एक्स बराबर कितना बचेगा? आठ। तो सात एक्स में से पाँच एक्स गए, कितने एक्स बचे? दो एक्स, बराबर कितना बचा? आठ। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? दो डिवाइड में जाएगा, यानी कि आठ डिवाइड बाई दो, आठ डिवाइड बाई दो कितना हो जाएगा? आठ डिवाइड बाई दो चार, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई चार। हमसे क्या पूछा गया था? हमसे पूछा गया था कुल विद्यार्थी बताने, भैया कुल विद्यार्थी कितने हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कुल विद्यार्थी, कुल विद्यार्थी, ठीक है, कुल विद्यार्थी, ठीक है, जो कुल विद्यार्थी हैं वो कितने के बराबर हैं? देखो कुल विद्यार्थी सात एक्स जमा पाँच एक्स, ठीक है, सात एक्स जमा पाँच एक्स यानी कि बारह एक्स हैं, ठीक है भाई। कुल विद्यार्थी का मतलब क्या? जितनी लड़कियां जितने लड़के दोनों मिला के, ठीक है। तो लड़के कितने हैं? सात एक्स और लड़कियां कितनी हैं? पाँच एक्स, तो दोनों कितने हो गए? सात और पाँच बारह एक्स। एक्स की वैल्यू आई है चार, तो यहाँ पे एक्स की जगह रखोगे चार, तो बारह चौक कितना? अड़तालीस। तो कुल विद्यार्थी कितने हैं? अड़तालीस हैं, ठीक है। पहले आपको ये उतारना है, इसके बाद यहाँ पे आना है, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर टेन। अब बात करते हैं इलेवन की। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है बाईचुंग के पिताजी उसके दादाजी से 26 साल छोटे हैं और उससे 29 वर्ष बड़े हैं। यदि उन तीनों की आयु का योग 135 है तो उनकी आयु अलग-अलग ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम उसको देखते हैं जो सबसे छोटा है। तो जाहिर सी बात है जो बाईचुंग है वो अपने पिताजी से भी छोटा होगा और अपने दादाजी से भी छोटा होगा। तो सबसे पहले हम बाईचुंग की उम्र को x मान लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने लिखा, यहाँ पर मैंने लिखा माना माना बाईचुंग, माना बाईचुंग, ठीक है, जो बाईचुंग है उसकी उम्र, बाईचुंग की आयु, ठीक है, जो बाईचुंग की आयु है वो हमने मान लिया एक्स वर्ष। सबसे छोटा सबसे पहले मानने से ये फायदा होता है कि सोचने में आसानी रहती है। तो अगर बाईचुंग एक्स वर्ष का है तो बाईचुंग के पिताजी की उम्र कितनी हो जाएगी, बाईचुंग के पिताजी, ठीक है, बाईचुंग के पिताजी की आयु, की आयु, ठीक है। अब ये कैसे पता लगेगा इनकी आयु कितनी होगी, क्वेश्चन में ध्यान से देखो। क्वेश्चन में बोला गया था कि उसके पिताजी उसके दादाजी से तो 26 साल छोटे हैं, लेकिन उससे मतलब बाईचुंग से 29 साल बड़े हैं। तो मतलब बाईचुंग जितने भी साल का है उससे 29 ज़्यादा, ठीक है ना, उससे 29 बड़े हैं, मतलब 29 ज़्यादा उसके पिताजी की उम्र हो जाएगी। तो उसके पिताजी कितने होंगे, बाईचुंग एक्स का है तो एक्स से 29 ज़्यादा मतलब एक्स प्लस उनतीस वर्ष किसकी आयु आ जाएगी, इसके पिताजी की आयु आ जाएगी, ठीक है। तो बाईचुंग की आयु हमें पता लग गई एक्स की फॉर्म में, इसके पिताजी की आयु भी पता लग गई एक्स की फॉर्म में। अब इसके दादाजी की बात करते हैं, बाईचुंग के दादाजी, ठीक है, बाईचुंग के दादाजी की आयु कितनी होगी, ठीक है, इसको जरा ध्यान समझना। देखो जो उसके पिताजी थे उसके दादाजी से 26 छोटे थे, तो इसका मतलब ये भी तो हुआ कि दादाजी 26 ज़्यादा बड़े होंगे, ठीक है। अगर उसके पिताजी छोटे हैं तो दादाजी 26 साल बड़े होंगे, ठीक। तो यानी कि जो भी इसके पिताजी की आयु है उससे 26 और ज़्यादा कर दो, उसके दादाजी की उम्र आ जाएगी। तो इसके पिताजी की कितनी है, एक्स प्लस उनतीस, ठीक है। ये जो है एक्स प्लस उनतीस, ये किसकी है, ये तो इसके पिताजी की उम्र है, ठीक है। तो दादाजी क्या होंगे, इससे 26 साल और बड़े होंगे, यानी ये प्लस में 26, ठीक है। ध्यान से देखो, बाईचुंग एक्स साल का है, उसके पिताजी एक्स से उनतीस ज़्यादा हैं और उसके दादाजी इसके पिताजी की जो उम्र है उससे भी 26 ज़्यादा है, ठीक है ना। तो यहाँ से अब क्या कर सकते हो आप, ठीक है, उनतीस और 26 जोड़ लो, ठीक है, ये हो जाएगा एक्स, उनतीस और 26 जोड़ोगे तो 9 और 6 15 का 5 हासिल किया 1, 2 2 4 1 5, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस पचपन साल, ठीक है, एक्स प्लस पचपन वर्ष के कौन है, उसके दादाजी, ठीक है। तो यानी कि इससे 26 साल बड़े हो गए भाई। अब देखो, अब क्वेश्चन में क्या बोला गया था, प्रश्न के हिसाब से चलेंगे हम, ठीक है। प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्वेश्चन में बोला गया था कि अगर इन तीनों को जोड़ दिया, इन तीनों की आयु को जोड़ दिया जाए, ठीक है, क्या बोला गया था, यदि उन तीनों की आयु का योग 135 है, मतलब जोड़ दिया जाए तो 135 आना चाहिए। तो भाई बाईचुंग जो है उसकी एज है एक्स साल, उसके पिताजी हैं x प्लस उनतीस वर्ष, यानी कि इसमें इसके पिताजी की एज जोड़ोगे x प्लस ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, प्लस उसके दादाजी का फाइनल एज यहाँ पर कितना आ रहा है, x प्लस पचपन, यानी कि इसमें x प्लस पचपन कर दोगे सबको मिला के, ठीक है। ये किसकी एज है, बाईचुंग की। ये किसकी एज है, उसके फादर की। ये किसकी एज है, उसके ग्रैंडफादर यानी दादा की, ठीक है। तीनों को हमने जोड़ दिया, यानी तीनों का योग निकाला, कितना आना चाहिए क्वेश्चन के हिसाब से, 135 आना चाहिए भाई, ठीक है। तो यहाँ आ जाओ, देखो ये x, x, ये भी x, कितने x हो गए, तीन x, इनको जोड़ा तो कितना आ गया, तीन एक्स प्लस यहाँ पर क्या है उनतीस और यहाँ पर क्या है पचपन, तो उनतीस और पचपन जोड़ोगे तो पाँच में नौ जोड़ दो चौदह हो गया, चौदह का चार हासिल गया एक, पाँच और दो सात जो हासिल एक गया था आठ, यानी कि उनतीस और पचपन जोड़ोगे चौरासी आ जाएगा, ठीक है। और बराबर में क्या चल रहा है एक सौ पैंतीस, तो यहाँ से अगर तीन एक्स की वैल्यू निकालोगे चौरासी घटा में चला जाएगा, जो चीज़ प्लस में होती है उधर माइनस में जाती है, पहली वीडियो में ही बताया था ये, ठीक है। तो यहाँ से चौरासी घटा दोगे, यहाँ क्या बचा रहेगा, यहाँ तीन एक्स बचा रहेगा, यहाँ पे घटाओगे पाँच में से चार गया एक और तेरह में से आठ गया पाँच, यानी कि इसमें से ये घटाओगे इक्यावन आएगा, ठीक है। तो तीन एक्स की वैल्यू आ गई इक्यावन, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, तीन जाएगा डिवाइड में, ठीक है। तीन से काटोगे सत्रह, तो यहाँ इक्यावन होता है, नहीं सत्रह आ जाएगा काटने के बाद। तो x की वैल्यू कितनी आई यहाँ पर, सत्रह। x की वैल्यू कितनी आई, सत्रह। हमसे क्या पूछा गया था, तीनों की उम्र अलग अलग बता दो, ठीक है भाई। तो तीनों की उम्र अलग अलग बता देते हैं, क्या दिक्कत है। देखो यहाँ पे जगह नहीं है तो मैं यहीं पे कर दे रहा हूँ। बाईचुंग की जो उम्र थी वो सीधा सीधा x थी और x की वैल्यू आई सत्रह, मतलब जो बाईचुंग है वो सत्रह वर्ष का है, ठीक है। आप इसको नीचे लिखना क्योंकि यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, जगह नहीं है तो यहीं पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है। और उसके पिताजी की आयु कितनी थी, x से उनतीस ज़्यादा, x से उनतीस ज़्यादा, x की वैल्यू आई है सत्रह, तो सत्रह रख दो x की जगह, ठीक है। x की जगह सत्रह और उनतीस की जगह उनतीस, सत्रह और उनतीस जोड़ लोगे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, नौ सात सोलह, छत्तीस और दस छियालीस, ठीक है। कितना हो गया, छियालीस वर्ष। इसी तरह से, ठीक है, ये कितना हो गया छियालीस, ठीक है, उनतीस और सात छत्तीस दस छियालीस, ठीक है। इसके बाद इसके दादा कितने थे, x प्लस पचपन के, x की वैल्यू कितनी है, फिर से वही सत्रह, तो इस x की जगह पे लिखोगे सत्रह प्लस इस पचपन की जगह पे पचपन लिखो, तो ये जोड़ के कितना आ जाएगा, पाँच और सात बारह का दो हासिल एक, पाँच और एक छः और एक सात, ठीक है, यानी बहत्तर वर्ष। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो बाईचुंग है वो सत्रह साल का है, उसके पिताजी छियालीस साल के हैं, उसके दादाजी बहत्तर साल के हैं, ठीक है। तो ये भी हो गया। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन ये है कि इसमें हमसे बोला गया है, देखो अगले क्वेश्चन में कि पंद्रह वर्ष बाद, ठीक है, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु उसकी वर्तमान आयु से चार गुनी हो जाएगी। रवि की वर्तमान आयु क्या है? ठीक है, रवि की वर्तमान आयु क्या है ये हमें बताना है। तो देखो यहाँ पर मान लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं, माना माना रवि की रवि की वर्तमान आयु, ठीक है, माना रवि की वर्तमान आयु बराबर है x वर्ष के, ठीक है ना, हमें नहीं पता कितनी है तो हम x मान लेंगे। तो उसकी वर्तमान आयु कितनी मान ली मैंने, x वर्ष, ठीक है। पंद्रह साल बाद इसकी आयु कितनी हो जाएगी, मैंने यहाँ पे लिखा पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु, ठीक है, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु, भाई अभी जो x साल का है, पंद्रह साल बाद x से पंद्रह ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि x प्लस पंद्रह वर्ष हो जाएगी इसकी आयु, ठीक है। अब प्रश्न के हिसाब से क्या बोला गया है कि पंद्रह साल बाद रवि की जो आयु होगी उसकी वर्तमान आयु से चार गुनी होगी, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार, मतलब प्रश्न के अनुसार, ठीक है, प्रश्नानुसार पंद्रह साल बाद जो रवि की आयु कितनी है, x जमा पंद्रह, ठीक है, ये चीज़ यानी कि पंद्रह साल बाद वाली उम्र बराबर होगी अभी जो वर्तमान में आयु है उसके चार गुने के, और वर्तमान में है कितनी, वर्तमान में है x, ठीक है, तो इस x के चार गुने यानी चार x के बराबर हो जाएगी। तो ये x उधर ले जाओ तो चार x तो अपने घर रहेगा, इसको ठिकाने लगाओगे x गया उधर, ठीक है ना, जिधर x ज़्यादा उधर ले जाओ x को, और यहाँ पंद्रह रहने दो। चार एक्स में से एक एक्स गए, कितने एक्स बचे, तीन एक्स बराबर कितना, पंद्रह। एक्स की वैल्यू निकालनी है, तीन कहाँ जाएगा, डिवाइड में, यानी पंद्रह डिवाइड बाई थ्री, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन पंजे पंद्रह, यानी पाँच बार में कट जाएगा। तो हम बोलेंगे कि जो रवि की वर्तमान आयु है, ठीक है, अब लिख लेना, रवि की जो वर्तमान आयु है वो कितनी है, वो है पाँच वर्ष, ठीक है, अभी वो पाँच साल का है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर बारह। अब बात करते हैं तेरह की। अब देखो जो क्वेश्चन नंबर तेरह है इसमें हमसे क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है एक परिमेय संख्या को पाँच बटे दो से गुणा कर दो बटे तीन जोड़ने पर माइनस सात बटे बारह प्राप्त होता है, वह संख्या क्या है, ठीक है, वह संख्या क्या है। तो हम बोलेंगे भाई मान लेते हैं वो संख्या कुछ होगी, कुछ का मतलब x होता है, पहली वीडियो में बताया था मैंने आपको। तो हम लिखेंगे माना, माना वह संख्या, माना वह संख्या, ठीक है, जो कि हमें अभी नहीं पता है, बराबर है x के, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जैसा जैसा क्वेश्चन में बोला गया है उसके हिसाब से, मतलब प्रश्नानुसार हम करते जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला गया है शुरुआत में, देखो जरा ध्यान से। क्वेश्चन में बोला गया है कि जो परिमेय संख्या है पहले उसको पाँच बटे दो से गुणा किया जाता है। तो हमारी संख्या है x, तो हम इसको पाँच बटे दो से गुणा कर देंगे तो पाँच बटे दो एक्स हो जाएगा। चिपका के लिखने का मतलब है गुणा हो रही है इनके बीच में। उसके बाद जो मिलता है उसमें दो बटे तीन जोड़ा जाता है, ठीक है। गुणा करने के बाद जो मिला उसमें क्या जोड़ा जाता है, दो बटे तीन जोड़ दिया जाता है। जोड़ने पर जो मिलता है वो क्या है, माइनस सात बटे बारह, यानी जोड़ेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, माइनस सात बटे बारह के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें संख्या निकालनी है, संख्या हमारी x है, मतलब x की वैल्यू निकाल लो, आपको संख्या पता लग जाएगी। तो x कैसे निकालते हैं ऐसे क्वेश्चन में, पाँच बटे दो एक्स अभी अपने घर रहेगा, जो चीज़ ये प्लस में है उधर जाएगी तो माइनस में जाएगी, ठीक है ना। तो यानी कि जो उस तरफ पहले से है वो तो अपने घर रहेगा, इसको ठिकाने लगाओ, प्लस वाली चीज़ कहाँ गई, माइनस में, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर बारह और तीन का लघुत्तम लोगे, लेकिन मैंने आपको पहली वीडियो में ही बताया था कि जब भी दो ऐसे नंबर का लघुत्तम यानी कि एलसीएम लेना हो जिसमें छोटे वाले के पहाड़े में बड़ा वाला आता हो तो बड़ा वाला ही लघुत्तम हो जाता है। बड़ा वाला है बारह, छोटा वाला है तीन, तीन के पहाड़े में बारह आता है, मतलब बारह ही लघुत्तम हो जाएगा। फिर हम क्या करते हैं, यहाँ कितनी बार पहाड़ा जा रहा है, बारह का पहाड़ा एक बार जाएगा, बारह एकम बारह, जितनी बार पहाड़ा गया उसको ऊपर गुणा करो, एक बार गया एक गुणा माइनस सात, फिर तीन का पहाड़ा चार बार गया, तीन चौक बारह, चार बार गया है मतलब चार से गुणा करेंगे जो ऊपर है तो चार दूनी आठ, ठीक है भाई। यहाँ पर जो है यानी कि पाँच बटे दो एक्स ऐसे ही चलता रहेगा, दोनों के निशान एक जैसे हैं, जोड़ दोगे निशान माइनस का ही रहेगा, आठ और सात पंद्रह बटे में क्या है बारह। अब यहाँ पे x की वैल्यू निकालनी है, x रहने दो, जो चीज़ नीचे है दो वो जाएगा ऊपर, जो चीज़ ऊपर है पाँच वो जाएगा नीचे, ठीक है। पाँच ऊपर से नीचे गया, नीचे दो था ऊपर चला गया, ठीक है। तो पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, दो एकम दो, दो छिक बारह। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ गई, पहली बात तो ये माइनस बचा हुआ है, माइनस लगाओगे, यहाँ पर क्या बचा हुआ है तीन, और नीचे क्या बचा हुआ है छः, इसको काटोगे तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, यानी फाइनल आंसर कितना हो जाएगा माइनस का एक डिवाइड बाई दो, तो माइनस एक बटे दो किसकी वैल्यू आ गई, एक्स की। मतलब वो संख्या कितनी है, एक बटे दो, माइनस एक बटे दो। तो आप लिख लेना वह संख्या माइनस एक बटे दो है। तो ये हो गया तेरहवां सवाल। चलो भाई अब चौदहवां करते हैं, फोर्टीन्थ क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह ध्यान से देखना, ठीक है, आसान है, ये भी कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें क्या बोला गया पहले समझ लेते हैं क्वेश्चन को। देखो इसमें बोला गया लक्ष्मी एक बैंक में खजांची है यानी कैशियर है, उसके पास नकदी के रूप में सौ रुपये, पचास रुपये और दस रुपये वाले नोट हैं। मतलब जो उसके पास नोट हैं वो सिर्फ सौ रुपये वाले नोट हैं या फिर पचास रुपये वाले नोट हैं या फिर दस रुपये वाले नोट हैं, इसके अलावा कोई और नोट उसके पास नहीं है। इसके बाद बोला गया है उनकी संख्याओं में क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पाँच का अनुपात है। मतलब रुपये सौ, रुपये पचास और रुपये दो दस के नोटों का जो अनुपात है वो दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। कहने का क्या मतलब है, अगर सबसे पहले सौ लिखा है तो सौ सबसे पहले वाला नंबर दो है, ठीक है, दो मतलब दो एक्स है, ठीक है। अगर एक्स का दो गुना है सौ तो पचास के नोट कितने होंगे, इसी एक्स का तीन गुना, और दस के नोट कितने होंगे, इसी एक्स का पाँच गुना, ठीक है। ध्यान से देखो, पहले हमारे पास क्या लिखा है सौ, उसके बाद क्या लिखा है पचास, उसके बाद क्या लिखा है दस, और इन नंबरों में पहले दो लिखा है, फिर क्या लिखा है तीन, फिर क्या लिखा है पाँच। तो मतलब सौ के अगर दो एक्स नोट हैं तो पचास के तीन एक्स नोट होंगे और दस के पाँच एक्स नोट होंगे। ये मेरे कहने का मतलब है कि पहले सौ तो पहला वाला उसका, फिर पचास तो फिर तीन उसके लिए और दस उसके लिए, ठीक है। ये कहने का मतलब था, ये समझाने के लिए। इसके बाद क्वेश्चन में क्या बोला गया है, और उनका कुल मूल्य चार लाख रुपए है। मतलब सारा पैसा मिला के उसके पास चार लाख रुपए हैं। हमें बताना है उसके पास प्रत्येक प्रकार के कितने कितने नोट हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन इतनी देर में मैंने ये समझाया, सिर्फ क्वेश्चन था। अभी सॉल्यूशन कैसे करेंगे वो देखो। देखो यहाँ पर हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे माना, हम लिखेंगे माना सौ रुपये, माना सौ रुपये के नोटों की संख्या, माना सौ रुपये के नोटों की संख्या बराबर, ठीक है। सौ रुपये के नोटों की संख्या कितनी जाएगी, देखो अनुपात ये है, ठीक है, और सबसे पहले लिखा है सौ, सबसे पहले अनुपात में लिखा है दो, तो मतलब क्या, सौ रुपये के नोटों की संख्या क्या हो जाएगी, दो एक्स, ठीक है। अनुपात का मतलब यही है कि अगर ये दो गुना है एक्स का तो अगला वाला तीन गुना होगा एक्स का, अगला वाला पाँच गुना होगा। तो सौ के नोटों की संख्या दो एक्स आ गई। इसी तरह से सौ के बाद क्या लिखा था? पचास। तो हम लिखेंगे पचास रुपए के नोटों की संख्या बराबर। ठीक है, दूसरे नंबर पे तीन है, मतलब ये हो जाएगा तीन एक्स। इसी तरह से हम फिर क्या है, दस रुपए, तो हम लिखेंगे यहाँ पर दस रुपए के नोटों की संख्या बराबर कितने एक्स हो जाएगी, ये लास्ट में पाँच लिखा है मतलब पाँच एक्स। ठीक है, और कुल मूल्य, ठीक है, याद रखना आप, इनका कुल मूल्य यानी कुल रुपए, कुल जो रुपए है यानी कुल मूल्य है वो कितना है, चार लाख के बराबर है। कितने के बराबर है, चार लाख रुपए के बराबर है। अब क्वेश्चन यहाँ पर क्या होगा कि हम कॉमन सेंस लगाएंगे तभी आगे हो पाएगा। कॉमन सेंस क्या है, ध्यान से देखो। मान लो थोड़ी देर के लिए एग्जांपल, ठीक है ना, अभी क्वेश्चन को छोड़ दो, थोड़ी देर के लिए मानो कि अगर आपके पास सौ रुपए के दो नोट होते, सौ रुपए के कितने नोट होते, दो नोट होते, और पचास रुपए के दो नोट होते, मान लो थोड़ी देर के लिए मान लो पचास रुपए के दो नोट होते और दस रुपए के मान लो दस नोट होते, है ना, एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं समझाने के लिए। तो टोटल कितने रुपए आपके पास होते हैं, आप कैसे निकालते हैं? आप कहते भाई सौ रुपए का नोट है, एक नोट सौ रुपए का है तो दो नोट सौ गुणा दो यानी कि दो सौ रुपये हो जाएंगे। भाई एक नोट अगर सौ रुपये का है और ऐसे ऐसे दो नोट हैं तो आपके पास दो सौ रुपये होंगे। दो सौ कैसे आएगा, सौ को दो से गुणा करने पे। इसी तरह से अगर एक नोट पचास रुपये का है तो और दो नोट हैं तो पचास दूनी यहाँ से भी सौ रुपये बन जाएंगे। और एक नोट अगर दस रुपये का है और ऐसे ऐसे दस नोट हैं तो यानी कि दस गुणा दस सौ रुपये हो जाएंगे। फिर से कुल रुपए कैसे आएंगे, इन सबको जोड़ के, ठीक है, यानी कि दो सौ जमा सौ जमा सौ, इस तरह से कुल रुपए बनेंगे आपके पास। तो कहने का मतलब क्या है कि जितने रुपए के नोट हैं और जितने नोट हैं उसको गुणा कर दो। तो यहाँ पर ये देखो, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर ये देखो, ये सौ रुपए के नोट हैं। कितने के नोट हैं, सौ रुपए के। और सौ रुपए के कितने नोट हैं, सौ रुपए के दो एक्स नोट हैं। तो यहाँ से कितना टोटल अमाउंट बनेगा, सौ इंटू दो एक्स। ये तो सौ रुपये वाले नोटों से पैसा बना। फिर हम करेंगे यहाँ पे प्लस, फिर हम देखेंगे भाई पचास रुपये वाले नोट है, पचास रुपये वाले कितने नोट हैं यहाँ पर, तीन एक्स नोट हैं। तो इनसे कितना पैसा बनेगा, पचास इंटू में तीन एक्स, इतने रुपए बन जाएंगे, ठीक है, पचास वालों से। ठीक है, अगर पचास का एक होता तो पचास गुणा एक, पचास के दो होते पचास गुणे दो सौ रुपये, पचास के तीन होते पचास गुणे तीन यानी डेढ़ सौ रुपये। तो पचास के तीन एक्स हैं तो पचास गुणा तीन एक्स रुपये, ठीक है, प्लस।
दस रुपये वाले कितने नोट हैं? दस रुपये वाले पाँच एक्स नोट हैं, यानी कि दस गुणा में पाँच एक्स आएगा। इस तरह से आपका सारा पैसा मिलेगा, मतलब सारे रुपए बनेंगे आपके। और सारा रुपया कितना है? चार लाख, यानी ये किसके बराबर हो जाएगा? ये बराबर हो जाएगा चार लाख रुपए के। ठीक है भाई, अब जरा करके देखो, सौ गुणा दो कितना हो गया? दो सौ, एक्स साथ में रहेगा। पचास गुणा तीन कितना हो गया? डेढ़ सौ, एक्स साथ में रहेगा। दस गुणा पाँच कितना हो गया? पचास, एक्स साथ में रहेगा। बराबर कितने के है? चार लाख के। ठीक है, कितने के बराबर है ये? चार लाख के। तो भाई डेढ़ सौ एक्स जमा पचास एक्स, दो सौ एक्स हुआ, दो सौ जमा दो सौ चार सौ एक्स, तो मतलब चार सौ एक्स बराबर कितना है? चार लाख के। तो x की वैल्यू निकालोगे, चार सौ और x के बीच में गुणा है तो ये डिवाइड में जाएगा, तो मतलब जो चार लाख है इधर, इसके डिवाइड में कौन चला जाएगा? इसके डिवाइड में चला जाएगा, इसके डिवाइड में चला जाएगा चार सौ। ठीक है, जो यहाँ पर चार लाख है इसके डिवाइड में चार सौ चला गया। दो जीरो से दो जीरो काट दो, चार से चार एकम चार, ठीक है, एक आया, एक दो तीन जीरो बचा हुआ है, तीन जीरो लगा दो, ये भी कट गया। तो मतलब x की वैल्यू एक हज़ार आई है हमारे पास। X की वैल्यू कितनी आई है? एक हज़ार। X की वैल्यू आई है एक हज़ार। हमसे x की वैल्यू नहीं पूछी थी, हमसे क्या पूछा गया था? हमसे पूछा गया था उसके पास प्रत्येक प्रकार के कितने कितने नोट हैं। अब जगह नहीं बची तो मैं यहीं पे कर रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो आपके पास जगह होगी, आप लिखना नीचे कि सौ रुपये के नोटों की संख्या ये, पचास रुपये के नोटों की संख्या ये और दस रुपये के नोटों की संख्या ये। मैं यहीं पे कर रहा हूँ। देखो x की वैल्यू आई एक हज़ार, तो दो एक्स की वैल्यू दो इंटू एक हज़ार यानी दो हज़ार हो जाएगी, ठीक है, दो हज़ार नोट, ठीक है, यानी कि सौ रुपये के नोटों की संख्या कितनी हो गई? दो हज़ार। इसी तरह से x की वैल्यू है एक हज़ार, तो पचास रुपये के कितने नोट थे? तीन एक्स, एक एक्स की वैल्यू एक हज़ार तो तीन एक्स की वैल्यू तीन हज़ार, यानी पचास के नोटों की संख्या तीन हज़ार हो गई। इसी तरह से दस रुपये के कितने नोट थे? पाँच एक्स, एक एक्स की वैल्यू एक हज़ार, तो पाँच एक्स की वैल्यू पाँच हज़ार, तो सौ रुपये के दो हज़ार नोट हैं, पचास रुपये के तीन हज़ार नोट हैं और दस रुपये के पाँच हज़ार नोट हैं टोटल। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर चौदह। अब बात करते हैं पंद्रह की। ठीक है, पंद्रह भी जो है कुछ कुछ पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, पहले समझते हैं इसको। क्या बोला गया इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में बोला गया है कि मेरे पास तीन सौ रुपये मूल्य के एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये वाले सिक्के हैं, ठीक है ना। सिक्के सिर्फ तीन टाइप के हैं, जैसे पिछले क्वेश्चन में नोट थे तीन अलग अलग तरह के, यहाँ पर सिक्के हैं, ठीक है। एक रुपये वाले सिक्के हैं, दो रुपये वाले सिक्के हैं और पाँच रुपये वाले सिक्के हैं। इसके बाद बोला गया है दो रुपये वाले, ध्यान से देखना, दो रुपये वाले सिक्कों की संख्या पाँच रुपये वाले सिक्कों की संख्या की तिगुनी है। कितने गुनी है? तिगुनी, यानी तीन गुनी है। और सिक्कों की कुल संख्या 160 है, तो मेरे पास प्रत्येक प्रकार के कितने कितने सिक्के हैं, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आया? अब इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे, ठीक है। देखो सिक्के कितने कितने रुपए के हैं, एक रुपए का है या दो रुपए का है या फिर पाँच रुपए का है। और यहाँ पर जो दूसरी इंफॉर्मेशन है वो क्या है कि भाई जो दो रुपए वाले सिक्के होंगे वो पाँच रुपए वाले सिक्कों के तीन गुने सिक्के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या मानो कि भाई जो दो रुपए वाले हैं वो पाँच वालों के तीन गुने हैं, तो पाँच वाले कितने, सबसे पहले आप ये मानो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे माना, माना यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, माना पाँच रुपए के, पाँच रुपए के सिक्कों की संख्या, माना पाँच रुपए के सिक्कों की संख्या एक्स है। ध्यान से देखना। अब अगर पाँच रुपए वाले सिक्कों की संख्या एक्स हो गई तो जो दो रुपए वाले सिक्के थे वो पाँच रुपए वाले सिक्कों के कितने थे, तीन गुने थे। यानी कि अगर पाँच वालों की एक एक्स है तो दो रुपए वाले इससे तीन गुने यानी तीन एक्स होंगे। तो हम बोलेंगे कि भाई दो रुपए के सिक्कों की संख्या इसका कितना गुना हो जाएगी, तीन गुना। दोबारा समझो क्या बोला गया था यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान दो, दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या पाँच रुपए वाले सिक्कों की संख्या के तीन गुने थे, ठीक है। यानी कि अगर पाँच रुपए वाले एक्स हैं तो दो रुपए वाले उसका तीन गुना यानी तीन एक्स हो जाएंगे। अब क्वेश्चन आता है, चलो दो रुपए वाली बात हो गई, पाँच रुपए वाले के सिक्कों की बात हो गई, एक रुपए वाला जो शुरुआत में था वो तो हमने भी छोड़ दिया है, तो एक रुपए के कितने सिक्के होंगे ये हमें अब दिमाग लगाना है। तो मैंने यहाँ पर लिखा एक रुपए के सिक्कों की संख्या बराबर, इसको जरा ध्यान से देखना मैं कैसे करने वाला हूँ। एक रुपए के कितने सिक्के होंगे भाई, देखो सिक्के तीन ही तरह के थे और तीनों को मिला के 160 सिक्के थे। भाई कुल सिक्के कितने थे, 160। तो अगर इस 160 में से आप दो रुपए वाले सिक्के निकाल दो, पाँच रुपए वाले सिक्के निकाल दो, तो सिर्फ कौन से सिक्के बचेंगे, एक रुपए वाले। यानी कि हम क्या करेंगे, जो ये 160 था टोटल सिक्के उसमें से घटा देंगे। कौन कौन, हम कौन कौन घटाएंगे, पाँच रुपए वाले सिक्के जो कि थे एक्स और दो रुपए वाले सिक्के जो कि थे तीन एक्स।
ठीक है, यानी कि अगर इस 160 में से तीन एक्स और एक एक्स मिला के कितने हो गए, चार एक्स, तो अगर इस 160 में से मैंने चार एक्स माइनस कर दिए तो जो बचेगा वो कौन से सिक्के होंगे, एक रुपये वाले। फिर से समझो, पाँच रुपये के सिक्के निकाल दो 160 में से, दो रुपये के निकाल दो, क्या बचेगा, एक रुपये वाले सिक्के। वही मैंने यहाँ पर किया है, ठीक। तो ये हमें पता लग गया। अब हमें एक और बात पता है कि जो कुल मूल्य है, ठीक है ना, कुल मूल्य है या कुल रुपए बनेंगे जो, ठीक है, वो कितने हैं, तीन सौ रुपये, ठीक है। कुल रुपए हमें बताया गया था क्वेश्चन के शुरुआत में कि कुल रुपए तीन सौ रुपये थे। अब ये तीन सौ रुपये कैसे आ रहे होंगे, इन्हीं सिक्कों से, ठीक है, इन्हीं सिक्कों को जोड़ के। तो अब देखो जितने रुपए के सिक्के उतने से गुणा करते हैं हम, जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, सौ रुपए के जितने सिक्के मतलब नोट, और सौ रुपये से सौ गुणा कर दी थी, पचास रुपए के जितने नोट उसको पचास से गुणा करी थी, तो वही यहाँ पे करेंगे। भाई पाँच रुपए के कितने हैं, एक्स, तो ये हो जाएगा पाँच रुपए के कितने सिक्के, एक्स, तो पाँच गुणा एक्स कर दोगे। दो रुपए के कितने हैं, तीन एक्स, तो यानी कि दो को तीन एक्स से गुणा कर दोगे, प्लस एक रुपए के कितने हैं, एक रुपए के कितने हैं, एक सौ साठ माइनस एक सौ साठ माइनस चार एक्स, तो इसको एक से गुणा करोगे वही रहेगा वो तो खैर, बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। अब जरा देखो, ठीक है, एक से गुणा करने पे तो वही रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर आओ, कितना होता है, पाँच एक्स ऐसे ही रहने दो, प्लस दो तिया छः एक्स प्लस एक से गुणा करोगे वही रहेगा, एक सौ साठ माइनस चार एक्स, और बराबर में बराबर में टोटल रुपए कितने थे, तीन सौ, ठीक है भाई। पाँच रुपये वाले एक्स सिक्के तो पाँच एक्स कर दिया, दो रुपये वाले तीन एक्स इनको गुणा कर दी, एक रुपये वाले इतने इनको गुणा कर दी। तो यहाँ से छः और पाँच ग्यारह एक्स, ग्यारह में से चार एक्स गए, कितने एक्स बचे, सात एक्स। दोबारा से देखो, पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह में से चार गए सात, प्लस का एक सौ साठ उधर चला जाएगा, यहाँ पर तीन सौ है माइनस, ठीक है, जो प्लस में एक सौ साठ है वो माइनस में चला जाएगा एक सौ साठ, कितना बचेगा एक सौ चालीस। यहाँ से सात एक्स बराबर एक सौ चालीस, तो एक्स बराबर सात नीचे चला जाएगा, सात एकम सात, सात दूनी और एक जीरो, तो मतलब x की वैल्यू आ गई बीस, x की वैल्यू कितनी आ गई, बीस आ गई, ठीक है। हमसे पूछा गया था प्रत्येक प्रकार के कितने सिक्के होंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जगह नहीं है तो इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ मैं, ठीक है, इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ मैं, ठीक है, इतने को कर लेते हैं छोटा, इतने को थोड़ा छोटा कर रहा हूँ मैं, ठीक है, या साइड में कर देते हैं, छोटा क्या करना, ठीक है।
यहाँ पे कर दिया। अब देखो, ठीक है, अब हमसे पूछा गया था प्रत्येक प्रकार के सिक्के, तो पाँच रुपए वाले कितने सिक्के थे? मैं यहाँ तीर बना के कर रहा हूँ, आप तीर मत बनाना, ठीक है, मुझे यहाँ पे ज़्यादा जगह नहीं है तो थोड़े में काम चलाना है। आप पूरा लिखना कि पाँच रुपए के सिक्कों की संख्या बराबर, ठीक है, कितनी थी पाँच रुपए वाले सिक्कों की संख्या? एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? एक्स की वैल्यू आई है बीस, मतलब पाँच रुपए के बीस सिक्के हो गए। इसके बाद दो रुपए के कितने सिक्के थे? ठीक है, आप तीर मत बनाना, फिर से बोल रहा हूँ, दो रुपए के कितने सिक्के थे? एक्स का तीन गुना यानी तीन एक्स, एक्स की वैल्यू बीस है तो तीन एक्स की वैल्यू बीस का तीन गुना कितना होता है? साठ हो जाएगी। और एक रुपए के सिक्के कितने थे? एक सौ साठ में से आपने क्या किया था? चार एक्स घटाया था, यानी चार एक्स घटा दो तो एक सौ साठ माइनस में एक एक्स की वैल्यू बीस है तो चार एक्स की वैल्यू बीस चौक अस्सी हो जाएगी, तो एक सौ साठ में से अस्सी घटाओगे अस्सी बचेंगे। कहने का क्या मतलब है कि जो पाँच रुपये वाले हैं वो बीस सिक्के हैं, दो रुपये वाले हैं वो साठ सिक्के हैं, और जो एक रुपये वाले हैं वो अस्सी सिक्के हैं। ठीक, तो ये भी हो गया। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है इसमें हमसे बोला गया है, एक निबंध प्रतियोगिता में आयोजकों ने तय किया कि प्रत्येक विजेता को सौ रुपये और विजेता को छोड़कर प्रत्येक प्रतिभागी को पच्चीस रुपये पुरस्कार के रूप में दिए जाएंगे। यदि पुरस्कारों में बांटी गई राशि तीन हजार रुपये थी तो कुल तिरसठ प्रतिभागियों में विजेताओं की संख्या कितनी थी? ठीक है, क्वेश्चन को दोबारा एक बार देखते हैं। क्या बोला गया कि भाई जो आयोजक हैं प्रतियोगिता के, उन्होंने कहा कि जो विजेता होंगे, ठीक है, जितने भी विजेता होंगे सबको सौ सौ रुपये दिया जाएगा, और विजेता को छोड़ के जो प्रतिभागी हैं, मतलब जो बाकी लोग हैं जिन्होंने भाग लिया था लेकिन वो विजेता नहीं बन पाए, उन सबको हर एक को पच्चीस पच्चीस रुपये दिए जाएंगे। और जो टोटल पैसे बांटे गए वो तीन हज़ार थे और टोटल लोगों ने जो हिस्सा लिया था वो तिरसठ थे। ठीक है, तो हमें बताना है कि विजेता कितने थे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को ऐसे समझो भाई कि भाई तिरसठ लोगों ने भाग लिया तो तिरसठ में से अगर एक्स विजेता थे, ठीक है, तिरसठ में से अगर एक्स लोग विजेता थे तो जो बच गए वो विजेता नहीं थे, तो तिरसठ में से ये एक्स घटा दोगे, यानी कि ये लोग विजेता थे और ये लोग सिर्फ प्रतिभागी थे, विजेता नहीं बन पाए। ठीक है, और जो विजेता थे उनमें से हर एक को सौ सौ रुपये दिए गए, हर एक को कितने रुपए दिए गए? सौ सौ। और जो विजेता नहीं बन पाए उनमें से हर एक को पच्चीस पच्चीस रुपये दिए गए। बस सिंपल सा क्वेश्चन है, हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले सबसे पहले लिखेंगे माना माना विजेताओं की संख्या, ठीक है, माना विजेताओं की संख्या, ठीक है, माना विजेताओं की संख्या बराबर हो गई x, ठीक है, विजेताओं की संख्या, विजेता कितने हैं, x हैं, ठीक है। तो यहाँ पर विजेता को छोड़कर प्रतिभागी कितने होंगे, विजेता को छोड़कर, ठीक है, यानी जो जीत गया उसको हटा दो, विजेता के अलावा, ठीक है, उसको छोड़कर मतलब के अलावा, विजेता के अलावा प्रतिभागी, ठीक है, विजेता के अलावा प्रतिभागियों की संख्या कितनी हो जाएगी भाई, टोटल है तिरसठ लोग, तिरसठ में से एक्स लोग विजेता बन गए, तो जो बच गए यानी कि तिरसठ माइनस में एक्स, वो विजेता नहीं बन पाए, ठीक है। और हमें क्या बोला गया है, हमें बोला गया है बांटी गई कुल राशि, ठीक है, जो कुल राशि थी यानी कि टोटल अमाउंट जो खर्च किया गया बांटने में वो तीन हजार रुपये की थी, ठीक है, कितनी थी वो, तीन हजार रुपये। तो ये तीन हजार रुपये कैसे बांटे गए होंगे, दो दो तरह से बटे होंगे, ठीक है, दो तरह से कैसे, जो लोग विजेता हैं हर एक को सौ सौ रुपये मिले होंगे, अगर विजेता एक होगा तो सौ गुणा एक, दो होंगे तो सौ सौ दो बार यानी कि सौ गुणा दो, तीन होगा तो सौ गुणा तीन, एक्स होंगे तो सौ गुणा एक्स, यानी विजेताओं के पास कितना पैसा गया, हर एक के पास सौ सौ रुपये गया, कितने लोग थे, एक्स लोग थे, तो सौ गुणा एक्स किसके पास चला गया, विजेता के पास, प्लस और पच्चीस पच्चीस किसके पास गया, जो विजेता नहीं था लेकिन उसने भाग लिया था, प्रतिभागी था विजेता के अलावा, कितने लोग थे ऐसे, तिरसठ माइनस एक्स। और ऐसे करते करते टोटल पैसा कितना खर्च हुआ, टोटल राशि कितनी है हमारे पास, तीन हजार। बस ये सोल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। तो सोल्व करते हैं इसको, यहाँ हो गया हंड्रेड एक्स प्लस पच्चीस को तिरसठ से गुणा करना आसान है, पच्चीस तिया पिछहत्तर का पाँच हासिल गया सात, हासिल कितना गया सात, पच्चीस इंटू छः डेढ़ सौ होता है, डेढ़ सौ में सात जोड़ोगे एक सौ सत्तावन हो जाएगा, ठीक है, माइनस, अब ये पच्चीस इस एक्स को भी गुणा करेगा, पच्चीस इंटू एक्स कितना, पच्चीस एक्स बराबर में कितना, तीन हजार। तो पच्चीस को तिरसठ से गुणा किया पंद्रह सौ पचहत्तर आया, ठीक है, और इसको एक्स से गुणा किया पच्चीस एक्स आया। अब देखो ये सौ एक्स है और ये माइनस पच्चीस एक्स है, तो सौ में से पच्चीस गया, कितने एक्स बचेंगे, पिचहत्तर एक्स बचेंगे भाई। इस तरफ क्या है, तीन हजार है, इस तरफ क्या है, तीन हजार, इस तरफ क्या चीज़ बच गई, ये चीज़ बच गई। देखो सौ में से पच्चीस घटाया पिचहत्तर आया, इधर वाली चीज़ ये रही, ये वाली चीज़ कहाँ जाएगी, जो यहाँ प्लस में है वो माइनस में जाएगा, मतलब इसको माइनस में ले जाओगे, ठीक है, पंद्रह सौ पिचहत्तर। तो यहाँ से पंद्रह सौ पिचहत्तर घटाओगे तीन हजार में से तो कितना बचना चाहिए, चौदह सौ पच्चीस, ठीक है, इसमें से घटाओगे तो कितना हो जाएगा, चौदह सौ पच्चीस, चौदह पंद्रह उनतीस, ठीक है। अब यहाँ से x की वैल्यू अगर निकालनी है तो पिचहत्तर कहाँ चला जाएगा, पिचहत्तर चला जाएगा डिवाइड में भाई, ठीक है। पिचहत्तर कहाँ जाएगा, डिवाइड में जाएगा। अब आप क्या कर सकते हो, अब आप इसको आराम से काट सकते हो, ठीक है। इसको काट लो, पाँच से अगर मैं काटूँ तो पाँच एकम पाँच, सात में से पाँच कट गया, दो के आगे पाँच पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच से काटें तो पाँच दूनी दस, चौदह में से दस गया चार, चार के आगे दो, यानी कि पाँच अट्ठे चालीस, दो और पाँच पंजे पच्चीस, ठीक है। अब फिर अगर इससे काटें तो ये फिर से पाँच से कट रहा है, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच सत्ते पैंतीस, तीन से काटोगे उन्नीस आ जाएगा, ठीक है। यानी कि x की वैल्यू आई उन्नीस। क्या पूछा गया था हमसे, हमसे पूछा गया था विजेताओं की संख्या। हमने विजेताओं की संख्या क्या मानी थी, x। x की वैल्यू उन्नीस आई, मतलब सीधा सीधा हमारा आंसर हो जाएगा कि उन्नीस विजेता थे टोटल, ठीक है। तो यहाँ से ये एक्सरसाइज खत्म होती है। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। Thanks for watching.